जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है मेरी चैनल SARKARITYARI+ में। आज हम बात करेंगे Currency Note Press Nashik द्वारा जारी की गई वैकेंसी के बारे में। इसके लिए आप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, क्या आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, online form फिलअप की कंप्लीट जानकारी जो आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से आप फॉर्म को फिल कर सकते हो उसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। डेली ऐसी गवर्नमेंट जॉब की जानकारी अपडेट के लिए आप हमारे चैनल SARKARITYARI+ को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बात करते हैं आपकी Currency Note Press द्वारा जारी की गई नासिक में निकली वैकेंसी के बारे में। इसके हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ चलते हैं, जहां पर मैं आपको डिटेल से नहीं संक्षेप में आपको लोग जानकारी दूंगा। ठीक है, अब कंप्लीट नोटिफिकेशन की जानकारी अलग से बनाएंगे। यहाँ पे Currency Note आपका प्रेस नासिक, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर दे रखा है। ठीक है, रिक्रूटमेंट फॉर वेरियस पोस्ट, यहाँ पे आपको पोस्ट के बारे में देख सकते हैं, supervisor technical operating printing level S, यहाँ पे सैलरी 27 से लेके आपकी 95। पोस्ट यहाँ पे टोटल 2 हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन एज 18 से 30, ऑनलाइन एग्जामिनेशन, सुपरवाइजर आपका ऑफिशियल लैंग्वेज आपका लेवल ए 27 से 95, टोटल वैकेंसी 1 है 18 से 30। ठीक है, online examination, artist graphic designer आपका लेवल बी 23 से पिचा-, अ, 85, पोस्ट 1, 18 से 28 आपका सेक्रेटरी असिस्टेंट लेवल बी 23 से 85। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं Junior Technician आपका वर्कशॉप इलेक्ट्रिकल, यहाँ पे Junior Technician वर्कशॉप आपका मैकेन आपका machinist level W, Junior Technician workshop आपका फ-, आपका fitter level W, Junior Technician workshop electrician L आपका Junior Technician आपका वर्कशॉप ए कंडीशन की, Junior Technician printing controller की यहाँ पे वैकेंसियाँ हैं जो कि 41 हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और जूनियर वर्क टेक्नीशियन जो आपका एयर कंडीशन की 3 है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इलेक्ट्रीशियन की 3 है। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पे सॉरी 4 वैकेंसियाँ हैं, चार चार यहाँ पे आप देख सकते हैं Junior Technician की वर्कशॉप की फिटर की 4 है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 है, 2 वैकेंसी है मैकेनिस्ट की। इस तरीके से यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं पोस्ट के लिए। अब देखेंगे, हम बात करेंगे ऑनलाइन फॉर्म फिलअप के बारे में। यहाँ पे 19/10 से आपका स्टार्ट हो चुका है, थोड़ा मैं लेट हो चुका हूँ उसके लिए क्षमा चाहूँगा। यहाँ पे लिंक पे हम क्लिक करेंगे और लिंक पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना नाम, जैसे कि यहाँ पे मैंने दिया, ठीक इसी तरीके दोबारा से आपको अपना नाम देना है, कंफर्म नेम ईशान। यहाँ पे आपका मिडिल नेम है तो वो आप दे सकते हैं। ठीक है, मेरा नहीं है तो मैं छोड़ दूंगा। यहाँ पे 2 बार देना होगा कंफर्म, और लास्ट नेम जैसे कि मैंने यहाँ पे दिया, 2 बार देना है आपको। पहला लेटर आप कैपिटल में लिखिएगा, यहाँ पे मैंने नहीं लिखा है। ठीक, यहाँ पे मोबाइल नंबर है वो आप दे दीजिएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे कोई भी एक सैंपल में नंबर दे दे रहा हूँ, इस तरीके से यहाँ पे मैं दे दे रहा हूँ, मेरा नंबर नहीं है। ठीक है, और यहाँ पे अल्टरनेटिव नंबर है, आप देना चाहें दे सकते हैं, ईमेल आईडी, तो यहाँ पे मैंने कोई भी एक ईमेल आईडी सेलेक्ट कर ली। ठीक है, तो यहाँ पे आपको मैंने इस तरीके से सेलेक्ट करना है, डोमेन यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, तो यहाँ पे मैंने भी सेलेक्ट कर लिया। ठीक, इस तरीके से, और आपको ये कैप्चा को फिल करना है।
ठीक, तो मैंने कैप्चा को फिल कर लिया और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे टिक कर देंगे। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे आप करेंगे। यहाँ पे देखिए कम आपका जो मोबाइल नंबर है सेम होना चाहिए, यहाँ पे मेरा नहीं आ रहा है तो मैं दोनों को सेम कर देता हूँ। फिर इसके बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे आप अप्लाई करेंगे। तो ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे सेव हो चुका है। अब देखिए फोटोग्राफ अपलोड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आप गाइडलाइंस दे सकते हैं। यहाँ पे आपका अपनी जो फोटो है आपकी रिसेंट फोटो होनी चाहिए। ठीक, उसके बाद यहाँ पे आपको 20 से 50 के बी के बीच में फोटो अपलोड करनी। सिग्नेचर व्हाइट पेपर पे आपका होना चाहिए सिग्नेचर, और 10 से 20 के बी के बीच में होना चाहिए। तो ये भी यहाँ पे आपको जैसी फोटो अपलोड करनी है यहाँ से आप फाइल सेलेक्ट करके आई कंफर्म पे टिक कर देंगे। यहाँ पे इसी तरीके से यहाँ पे आप आपको फाइल अपलोड करनी है, इसके बाद आई कंफर्म पे आप अब टिक कर देंगे। ठीक है, तो सैंपल में आप देख सकते हैं मैंने फोटो अपलोड कर दिए हैं। तो यहाँ पे भी आपको कुछ इस तरीके से अपलोड कर देनी है 20 से 50 के बी के बीच में। आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लें। जैसे कि मैं Junior Technician पोस्ट के लिए प्रिंटिंग एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर रहा हूँ you are category से। ठीक है, तो यहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। ठीक, यहाँ पे आप क्या फिजिकली डिसेबल या या नो कर सकते हैं, तो आपका डिसेबिलिटी टाइप किस टाइप का है तो यहाँ पर बता दीजिएगा। यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, अगर नहीं है तो नो। इसके बाद यहाँ पे आप देखते हैं सर्फिंग आपका हैंड राइटिंग इफेक्टेड है या आपको लिखने में परेशानी होती है, if yes तो यहाँ पे यस या नो करना है। वेदर you आपको डोमिनेंट हैंड राइटिंग इफेक्टेड, ठीक, यस या नो। आपका if yes do you need to compulsory time exam के आपको स्क्राइब की जरूरत है, यस या नो करना है। ठीक है, तो आपको आपको बताना है आर you person with आपका डिसेबिलिटी है अंडर द आपको इसके दे सकते हैं यस या नो। ठीक, तो यहाँ पे मैं नो कर देता हूँ। तो यहाँ पे आपको देना do you need compulsory time examination के समय, यहाँ पे आर you person with आपका disability over covered under the definition to यहाँ पे आप दे सकते हैं। इफ आपका देखते हैं I certify the produce the certificate, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अपना रिलीजन के बारे में सेलेक्ट कर लीजिएगा, तो मैं यहाँ पे आपका धर्म दे सकते हैं। यहाँ पे सिख, मुस्लिम, जैन, हिंदू, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट आपको धर्म देखने मिल जाएंगे। यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। क्या आपसे एक्स सर्विस में यस या नो कर सकते हैं। यहाँ पे अपनी पीरियड ऑफ सर्विस आपने कितना काम किया उसके बारे में यहाँ पे जानकारी देंगे। ठीक है, यहाँ पे मंथ के अनुसार जो भी 36 है 48 है तो आप मंथ यहाँ पे लिख दीजिएंगे। रिलीजन आपका माइनॉरिटी में है तो आप यहाँ पे यस या नो कर सकते हैं, मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। आर you seeking आपका relaxation, widow, divorce, women judiciary separatory, इन सब में आप कर है तो यस या नो कर दीजिएगा। भारतीय नागरिक हैं, क्या आप एम्प्लॉई हैं S P M C I के, यस या नो कर सकते हैं। यस करेंगे तो यहाँ पे बताना पड़ेगा किस में आप काम करते हैं, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करिएगा कितने सर्विस का आपने की, जैसे कि 40 50 जो भी मंथ आपने काम किया उसके बारे में बता सकते हैं हम। यहाँ पे आप देखते हैं फिजिकली आपका जो आपका person who employed the government P S U employee yes या नो कर सकते हैं। तो यहाँ पे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का बताना है। ठीक है, वो have been dismissed आपको P S U yes yes या नो कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको बताना है सेंटर एग्जामिनेशन आपका कहाँ रखना चाहते हैं, तो मैं मुंबई चुन लिया इस तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पे मैं नो नो कर देता हूँ। यहाँ पे आपको बताना है डेट ऑफ बर्थ, अपनी डेट ऑफ बर्थ चुन लीजिएगा, मैंने जैसे कि यहाँ पे चुन ली। ठीक, इस तरीके से यहाँ पे चुन लें।
तो मैंने उन्नीस सौ निन्यानवे चुन ली और ठीक यहाँ पे आपको मेल फीमेल है बताना है कि आपका जुड़वा भाई या बहन है, यस या नो कर सकते हैं। यहाँ पे ट्विन आपके बताने में क्या ट्विन मेल है कि फीमेल है, जैसे कि यहाँ पे आपको नेम ऑफ टीम ट्विन का नाम देना, जो भी आपका अगर मेल है तो उसका नाम, फीमेल है तो उसका नाम। आपका शादीशुदा है, अनमेरिड है, जानकारी दे सकते हैं। फादर का नेम, मदर का नेम, स्पाउस का अपनी वाइफ या हस्बैंड का नेम, एड्रेस यहाँ पे आपको अपनी जानकारी देनी है। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे बताएंगे और स्टेट यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैंने उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लिया, पिन कोड यहाँ पे आ जाएगा। दोनों अगर कंडीशन में सेम है तो उस पर टिक करने अलग अलग है तो अलग अलग आपको एड्रेस की डिटेल जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आप उसमें जीएसटी इनवॉइस में आप जो भी आपका एड्रेस है उस पर आप चाहे करस्पॉन्डेंस परमानेंट उस पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारी डिटेल को फिल कर लिया है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे वैलिड डिटेल पे टिक करूँगा। ठीक, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो है पिन कोड है उसे सही कर लेते हैं। मैंने इसको मैंने टिक कर दिया। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने सक्सेसफुली हो चुका है। मैंने एड्रेस थोड़ा सा जो है गलत लिख दिया था। ठीक, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेजुएशन, यहाँ पे आपको क्या करना है ग्रेजुएशन डिग्री के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बताना है, सेलेक्ट करेंगे तो अदर है तो अदर, आपका ग्रेजुएशन डिग्री के बारे में। यहाँ पे फुल टाइम आईटीआई है तो आप बता सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे आपको करना है। यहाँ पे आपको फुल टाइम आईटीआई के बारे में बताना है। आप ऑफसेट माइंड आपका मशीन माइंड ट्रेड है, NCVT, SCVT, letter of press आपका मशीन माइंडर ट्रेड है, या आपका दे सकते हैं पेट मार्किंग ट्रेड है, हैंड कंपोजिंग आपका है। तो यहाँ पे आपको सेलेक्टेड किया गया, उसमें से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। ऑफसेट प्रिंटिंग कर लेता हूँ ट्रेड। यहाँ पे मैं डेट सेलेक्ट कर लूँगा किस मंथ मैंने किया। ठीक है, स्टार्टिंग डेट आपको, आपको बताना है किस साल मैंने पास किया, तो मैंने 2017 कर दिया। परसेंट अठहत्तर यहाँ पे आपको बताना है। फर्स्ट क्लास मैंने इस तरीके से बता दिया। डिप्लोमा अगर यदि आपने किया तो यहाँ पे डिप्लोमा बता सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं इस पर कर लेता हूँ 15 और यहाँ पे मैं जुलाई कर लेता हूँ। ठीक, इस तरीके से 18। तो यहाँ पे मैंने इसमें अठासी परसेंट यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया फर्स्ट क्लास। ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री है, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, अदर है, तो यहाँ पे आप बता सकते हैं। ठीक, नेम ऑफ द एम्प्लॉयर आपका काम करते हैं तो डेजिग्नेशन क्या है, किस पद पर है, आपका टाइम टोटल पीरियड सर्विस आपने कब ज्वाइन की थी, लास्ट डेट क्या है। ठीक है, nature of duty, reason for leaving. यदि आप प्रेजेंटली वर्किंग है, अभी काम कर रहे हैं संस्था में, तो यहाँ पे यस कर दीजिएगा, तो ये आपका ऑफ हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम आपको 3 डिजिट में देखने को मिलेगा। रीड राइट आपको करने जो भाषा आप जानते हैं, और वैलिड योर डिटेल पे टिक कर देंगे। ठीक है, तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको करना है। यहाँ पे आपने डेट सेलेक्ट कर ली है तो यहाँ पे आपका कैलकुलेट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो भी एरर होगी आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कोई भी चीज़ है तो आपको यहाँ पे आपको देख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपकी जो फॉर्म फिल किया था उसका आपको पूरा देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो मैंने I agree पे यहाँ पे टिक कर दिया और उसके बाद यहाँ पे आप जैसे कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे यहाँ पे मैंने टिक कर दिया, ओके पे। इस तरीके से यहाँ पे आपको देखिए left thumb hand written declaration है जो कि आप नोटिफिकेशन से भी चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा इन सब चीज़ों के बारे में। हैंड रिटन डिक्लेरेशन आप जब ऑनलाइन फॉर्म का है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके बारे में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का आप डिटेल को किस तरीके से फिल करना है वो यहाँ पे आप अपने नोटिफिकेशन पे चेक कर लीजिएगा।